के अध्यन में हम लोग जानते हैं solubility and solubility product के बारे में विलेता और विलेता गुड़नफल के बारे में हम लोग सीखेंगे ये क्या है विलेता क्या है विलेता गुड़नफल को देने के लिए दरासेल इसका definition क्या होता है बैग्यानकों का कहना था इस्थिरताप पर किसी का बूरे आम बोल रहे हैं संत्रिक टिवलेयन में उपस्थित आयनों के सक्री दरभिमानों का जो गूळनफल ऊसी कम लोगludary call द्रशित जाईए तक चीनी खुलता जब वाइग्यानिक विलेता गुडलफल से संबंदित कुछ यूणिट दे रहे तो पहले हम लोग पाइं हैं तो यहां पर कहीं तरीके से यूणिट दिया जाता है पहले तो बैग्यानिकों ने कहा कि सव ग्राम बिलायक में, सव ग्राम बिलायक यानि साल्वेंट, सव ग्राम बिलायक में बिले की जो अधिक्तम मात्रा घुल सके, ग्राम में, बिले की अधिक्तम मात्रा जितनी घुल सके, सव ग्राम बिलायक में वही है बिले की बिलेता, य कि कि यहां पर हम लूग लेंगे किया लेंगे यह ग्राम मे लेंगे यह किस में लेंगे यानि किसी पदार्थ का कितना ग्राम वीलियन आयतन में घुला हुआ है फिर यह बात भी सही आई यहां पर कुछ बात यह लागू होता है लेकिन हम लोग जो स्वाइबिल्टी में अध्यान करते हो क्या अध्यान करेंगे देखाया जाता है मौल्स पर सलूट इन पर लिटर वालूम कि क्या है घुला हुआ हम जीतियों का कितना क्या घुला हुआ है यह जो हम लोग अध्यान करते हैं सила विलिटी प्रॉडक्ट में इसी उनिट का क्यों बोडुक करते हैं और इसे से हम लोग अध्यान भी करेंगे चलिए जला हम लोग सीखते हैं सुल्बिल्टी प्रोड़क्ट है क्या सब कुछ माले जी हमारे पास एबी कोई लेक्ट्रोलाइट है और यह स्टेन में है राइट जब आप इसे जल में डिजाल्व करेंगे जल में डिजाल्व तो क्या होगा एबी यानि एक्वस फिर यह क्या होता है एक प्लस में टूड़ जाता है और दूसरा भी माइनस में टूड़ जाता है और यह भी किस में होता एक्वस में होता और यह भी किस में होता वच्छ एक्वस में होता है अब यहां पर इन तीनों का प्रोसिस का किसमने हैं एक बार 친 डिस्टेंट में होता है अभी होता किया फाले घोलेगा इस्ञाल करना सुरू होका क्रिया करना सुरू करेगा पहले एक कोस में जाएगा फिर यह आयनिक होगा तूटेगा यह आप देख पारें एक यू और यह क्या हुआ पुरी तरह डिस्टो सेट हो गया जैसे यह ने सी अल आपने लिया आप जब इसमें घोलेंगे तो एक बार तो क्रिस्टल में रहेगा ना सॉलेड इस्टेर में रहेगा फिर वो एक कोस में घोलेगा अब यह फिर आटोमेटिकली आयनिक होगा यह ने प्लस सीयल माइनस में फिर वो एक कोस में घोलेगा तो यह जो घोलने की क्रिया होती जब सोलेड इस्टेर में होती है जब सोलेड इस्टेर में होता जब ओ घोलता यह क्रिया इतनी फास्ट हो त्विल्ल उसके बाद एंडि हो गया रािट चलिए अगर सपुज मानली जी हमा पास दी हमारे पास वी एक्त्रोलाइट होता और इसे हम जल में घोल देते किसमें घोल देते तो ब्रारममे तो यह सोने डнов photographed में जब आग direct में हो लेंगे तो यह किसमें दिया अब यहां पर इंट्रेस्टिंग बात यह है कि अगर इससे हमें द्रभ्यनुपातिक क्रिया का नियम का नियम लगाते हैं यहां पर लिखते हैं अगर आप तीरियक मल्टिप्लाइ कीजिए तीरियक जब आप बचों मल्टिप्लाइ करेंगे तो तो A B हो जाएगा एक्वल टू यह हो जाएगा ट्व मासाप A प्लस और यह हो जाएगा ट्व मासाप B माइनस राइट और यहां पर जब आप अच्छे इसका मतलब समझते आप लोग सोच रहे होगे कि यह हमने इसमें मल्टिप्लाइ क्यों कर दिया जब हम आपको आयनिक साम दोनों आपस में एक दूसरे के केमिकल एकुलिब्रियम हो तो यहां पर जो सोलेड इस्टेट होता है वो इस कॉंस्टेंट के वैलूग में क्या होता है गुड़नफल हो जाता है मल्टिप्लाइ हो जाता है राइट तो यहां पर क्या हो जाएगा बाद चुक्की एस्पी हो कि अग्सक्राइब को श्रूम क्लॉराइड और यह इनने सेट सोले डिस्टिड में हैं कि इसे हमने क्या किया जल में डिजार्व किया तो पहले यह जाएगा एकोस्फाम कर्मट होगा अभी हमने आपको बताया फिर यह डिस्टॉसियोट होना शुरू हो जाएगा इसमें तू कि यानि यह很好 सील माइनस τον माइनस का सक्कृत करें चलि अब आपए बगे समझे जड़ा है ये किस में होगा यह तृच किसमे लोगा कर थुद आधा है जल में गूले हुई यह हैं यह हो जैगा यहां पर यह क्या हो जाएगा यह निल कीना हो जाएगा येस स्क्वायर तो ये इस प्रकार से विलेता गुलन फल निकाला जाता है चलिए थुड़ा हम लोग वन टाइप और वन टू टाइप साइट के बारे में जानते हैं CL होगा, KCL होगा, AGBR होगा, NBR होगा और KBR होगा यह आप देख पार है वर वन टाइप साइट है और वर वन टाइप जब साल्ट है, जैसे हमने लिया इसमें से AGCL जब आप AGCL को जल में डिजाल्व कर रहे होंगे तो यह किसमें करवड होगा तूटेगा AG प्लस और CL माइनस में अब बच्वे यह किसमें तूटेगा AG प्लस में और CL माइनस में इसका जो भी लेता गुरंफल होगा वो क्या होगा k s p equal to active mass of a g plus और यह हो जाएगा into active mass of a active mass of c l minus और हमारे पास इसका कितना था yes moles yes moles और जब यह बनेगा तो यहां पर यह ksp equal to क्या हो जाएगा yes into yes यानि यह कितना निकल के आएगा कीस्पी twarf chainy युकॉल्टू यस इसक्वार य फिर आप लेख सकते कीच्वी उक्वाइब के युड्र क्या है ये क्या है की लीए अब थोड़ा एक वंटू टाइप साल्ड केे देखते हैं ववन टू टाइप साल्ड या तू वन टाइप साल्ट कि बात करें तो जो वन टू टाइप साल्ड होता है भच्चो कुछ इस प्रकार से होता है जैसे mg-cl2 है पीबी Pbcl2 को जल में डिजाल्व करेंगे त्ट क्या होगा यह PV डबल्व प्लस में तूटेगा और यह 2Cl माइनस में तूटेगा तो यहां पर जो KSP का वैलू आएगा KSP equal to यह हो जाएगा active mass आप PB double plus और यह हो जाएगा बच्चो active mass up CL minus का whole square यह ध्यान में रखना है यह हम आपको chemical equilibrium में सिखाते भी हैं तो अब यहाँ पर जब इसका yes moles है हमने कितना लिया है yes moles राइट yes moles है यह yes mole टूटेगा यह भी yes mole लेकिन यहाँ पर जब दो है तो yes mole टूटेगा राइट तो एक KSP equal to हो जाएगा yes into और यह कितना है two yes का whole square तो यहाँ पर कितना हो जाएगा बच्चों यहाँ पर यह निकल के आएगा KSP equal to ज़रा ध्यान दिजिएगा दो दूनी चार यानि कि four yes q राइट यह निकल के आता है वन टू टाइप साल्ट के लिए अच्छा अब हम लोग जरा सीखते हैं वन थ्री टाइप अगर साल्ट दिया हो तो उसके हम लोग कैसे निकालेंगे है मैंट और या बात करें ऑन- struggling टाइप करेंगे तो आप समझ सकते हैं और लिया क्तना मोल पर रही लिया है तो यहां पर यह क्या होगा एल、टिपल प्लस and three CL माइनस में तूट जाएगा ale डिख लिजी कितना किसपी व्यलू इसका निकल के आएगा एक्ट्व मास आप एक्ट्व मास आप यह सैहल माइनस का होल क्युब अच्छे इसका अगर आप यस लेंगे तो इनके बनेगे कितने यसा और इसका 3S बनेगा तो हो जाएगा KSP एकोल टू यह हो जाएगा यस इन्टू 3S का होल क्यूब अब यह हो जाएगा KSP भीचीज इकोल टू कितना हो जाएगा यह 27 टूटी सेवन यस प्रिपावर फोर यह है वन थ्री टाइब साइट के लिए चलिए आप फड़ा फड़ से आप इसका स्क्रीन सोड लीजिए और अब हम लोग बच्चों सीखेंगे इनसे सम्मंदित कुछ नुमेरिकल्स के बारे में राइट इनसे सम्मंदित कुछ नुमेरिकल्स के बारे में जानेंगे कि थुदा से आहे कम हो रही है चलिए एक हमारे पास नुमेरिकल्स है इससे जरा हम लोग सेखते पटापट से आप इसका इसका स्क्रीन सोर लेजP हमारे पास एक नुमेरिकल्स copy सॉललूइल्टी प्रोडक्ट से जिना इसके बारे में सीखते हैं हमारे पास में है हाड वाटर हाड वाटर ही कि हाड वाटर के नमोने ड के हाड वाटर के नमूल में 0.005 यह मेल मिली लिटर आप देख पा रहें मौल पर लिटर में है इसमें से सीयडवल प्लस सीयडवल प्लस आयंस हटाने के लिए यह देख पा रहे हैं आयंस हटाने के लिए यंटू यससो फोर की नियूनतम यने 2SO4 की न्यूनतम सांद्रता सांद्रता की गर्णा करो यने 2SO4 न्यूनतम सांद्रता की गर्णा करो ठीक और इसमें जो solubility product का जो value है वो दे रखा है यहाँ पर है solubility product किसका CSO4 का इसका value बच्चो दे रखा है 2.40 into 10 to the power minus 5 चलिए इसी को हमें क्या करना है साल्व करना है यानि कि यने 2SO4 की जो न्यूनतम इसकी मात्रा है इसी की क्या करना है गर्णा करना है ध्यान दीजिए इसे हम कैसे लिख सकते हैं CSO4 को जब आप CSO4 को जल में आप dissolve कर रहे होते हैं तो जाइर सी बात है CSO4 में तूटता है और यह SO4 डबल माइनस में तो इसका KSP आप लिख लीजी कितना है इसका KSP CA डबल प्लस और यह हो जाएगा active mass of SO4 डबल माइनस और यहाँ पे KSP वैलू कितना दिया है 2.40 into 10 to the power minus 5 equal to यहाँ पे आप देखिए CA डबल प्लस आइंस हटाने के लिए यह कितना वैलू है 0.005 और यह कितना है SO4 डबल माइनस यहाँ पे C की सांता की गढ़ना करना है तो यहाँ पे यह हो जाएगा SO4 डबल माइनस यह हो जाएगा बच्चो 2.4010 to the power minus 5 divided by 005 चलिए आप इसे हल करिए आप जब आप इसे हल करते हैं तो वैलू निकल के आता है 4.8 4.8 into 10 to the power minus 3 mole per liter यह है यह है solubility product तो आज किस वीडियो में हम लोग सीख पाए solubility product इसे सम्मंदे numerical के बारे में बहुत से numerical हैं हम कोसेश करेंगे इसके बाद वाले वीडियो लेक्चर में और भी solubility product से सम्मंदे numerical को बताया जाए चलिए आप हमें इजाज़त दीजिए अगर हम लोग अगले वीडियो लेक्चर मुलाकात करने कोसेश करें थाइंप प्रहच चाहिं थाइंप टेउड है